दोस्तो अज Sensex का Xperry है Sensex Xperry पे जो position लिए हैं अभी देखे थोड़ा loss चल रहा है proper discipline के साथ इसको follow करेंगे poot side पे हमारा जो stop loss है वो stop loss को trigger कर दिया तो देखो ये level के आजपस अगर आप chart को देखोगे ये देखो उपर level के आजपस आके हमारा stop loss को trigger किया ये देखो spike होके around 340 से उपर देखो ये spike हमको देखने के लिए मिला है तो spike करके stop loss को trigger किया उसके बाद ये उपर level से थोड़ा selling pressure इस पे देखने के लिए मिला है तो देखते हैं properly हम इसको follow करके जाएंगे अगर कुछ भी जा changes करना है देखते हैं क्या result आता है वो details पे आपके साथ share करूंगा तो अभी ये देखो थोड़ा loss इस पे चल रहा है दोस्तो net net हम 8469 के आसपास ये profit book किये हैं काफी ज़्यादा volatile momentum हमको आज देखने के लिए मिला है यहाँ पे देखो 15 मिनिट का sensex का candle stick pattern मैंने open किया है सुबा सुबा 9.15 से लेकर ये around 10 o clock ये 45 मिनिट देखो fall इस पे देखने के लिए मिला उसके बाद ये 10 o clock से लेकर 1 o clock 115 के range के अंदर ये देखो पूरा 100 point 150 point range के अंदर ये देखो उपर नीचे momentum देखने के लिए मिला है इस पे जो premium है premium काफी ज़्यादा spike हो रहा था क्योंकि 100 150 point range के अंदर उपर नीचे momentum को देखने के लिए मिल रहा था उसके बाद देखो around 115 से लेकर 130 के आसपास और एक spike देखने के लिए मिला नीचे की तरफ तो ये लोगभग 200 200 point के आसपास नीचे आ गया उसके बाद देखो पूरा range के अंदर ये trade देखने के लिए मिला है तो दोस्तो इस टाइव का market पे आपका stop loss trigger होने का chance बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और इस पे आप थोड़ा panic पे आके multiple trade लोगे तो इस पे multiple loss होने के chance रहता है लेकिन अगर आप एक patience के साथ rule को follow करके काम करते हो तो देखो net net एक decent income इस पे generate हो जाता है अगर आप ये safe simple strategy सीख के खुद काम करना चाहते हो तो मैंने वार्ट्सप नमबर सेयर कर देता हूँ आप मुझे वार्ट्सप के थूँ कांटाट कर सकते हो